हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो चलिए आज हम आप लोगों को बताएँगे हेवी साइज़ वाला ब्लाउज़ की कटिंग, अस्तर वाली कटिंग कैसे कीजिएगा अस्तर वाला कपड़ा का। देखिए मेरा जो फैब्रिक्स है, देखिए किस तरीके का है, बनारसी टाइप का है थोड़ा सा। तो इस कपड़ा में कैसे आप कटिंग कीजिएगा हेवी साइज़ वाला, चलिए बताएँगे आप लोगों को वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। और बहुत सारे ऐसे टिप्स है जो हेवी साइज़ वाला ब्लाउज़ बनाते वक्त आप लोग मिस कर जाते हैं, इसलिए ब्लाउज़ जो है अच्छे से बैठता नहीं है, तो भी बताएँगे। तो चलिए वीडियो को बिना स्किप किए देखिए, नहीं तो फिर समझ में नहीं आएगा। चलिए पहले अस्तर की कटिंग करेंगे, उसके बाद ये वाला फैब्रिक का कटिंग करेंगे। तो जो मेरा फैब्रिक है उसको पहले हटा लेंगे, साइड कर लेंगे, फिर इसमें पहले कटिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए पहले कपड़ा को डबल फोल्ड में फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद देखिए मेरा जो कमर का चौड़ाई है, देखिए ग्यारह मेरा साइज है, ग्यारह हम साइज लेंगे, ग्यारह इतना में मेरा फिटिंग्स आएगी। अब देखिए दो इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए। अब देखिए ब्लाउज़ का जो लंबाई है वो भी हमको ज़्यादा ही लेना है, क्योंकि हैवी साइज़ ब्लाउज है। तो हमेशा हम बताते हैं जब भी आप हैवी साइज़ वाला ब्लाउज़ बनाइएगा तो हम सिक्सटीन लीजिएगा। देखिए सिक्सटीन पर दाग देंगे एक। अब देखिए शोल्डर हम लेंगे छः इंच, गला के लिए हम लेंगे तीन इंच। और तीन इंच हम लेंगे कंधा। अब देखिए गला हमारा जो है डीप रखना है, इसलिए हम दस इंच लेंगे। अब इसको गोलाई का शेप दे देंगे इससे करके। अब देखिए आर्महोल की कटिंग करेंगे। आर्महोल हम हमेशा साढ़े पाँच इंच लेते हैं, इसमें थोड़ा ज़्यादा लेंगे, छः इंच लगभग। इसमें गोलाई का शेप दे देंगे, देखिए इस तरीके से। और ये वाला जो हम लिए थे इसको मिला देना है। देखिए ब्लाउज की जो है लाइन ड्रॉ जैसे हम किए थे वैसे ही करना है। अब इसका जो बीच होगा वहाँ पे हमारा टक्स लगेगा, देखिए इस जगह पे। तो जैसे हम लाइन ड्रॉ किए हैं वैसे सेम टू सेम हमको कटिंग कर लेना है।
तो चलिए कटिंग करते हैं। तो देखिए हम जैसे लाइन ड्रॉ किए थे वैसे से हम कटिंग कर लिए हैं। पीछे साइड वाला मेरा कटिंग हो गया है। अब जो मेरा कटोरी, ये वाला जो बचा मेरा आर्मोल कटिंग करने के बाद, इससे हम कटोरी निकालेंगे। देखिए, जब भी आप कटोरी निकालिएगा, इसी में आप लोग दिक्कत करते हैं, गलतियाँ करते हैं कि जब भी आप कटोरी निकालते हैं तो जैसे सब में कटिंग करते हैं वैसे ही कटिंग करते हैं, पर इसमें वैसा नहीं करना है। हेवी साला, हैवी साइज़ वाला ब्लाउज़ है तो देखिए मेरा जो ब्लाउज़ का साइज़ नॉर्मल हम लेते हैं नौ इंच या तो साढ़े आठ इंच, इसमें हमको दस इंच लेना है। देखिए दस इंच पे हम दाग दे देंगे। अब यहाँ से जैसे सेम तीन इंच लेते हैं वैसे तीन इंच लेना है, अंदर तरफ़ दो इंच लेना है, हो गया। अब यहाँ पे जो लंबाई है मेरा वो हम लेते हैं पाँच इंच सब में, पर इसमें वैसा नहीं करना है, इसमें मुझे एक इंच डेढ़ इंच ज़्यादा लेना है तो हम साढ़े छः इंच लेंगे। देखिए अब यहाँ से लेकर के यहाँ तक गोलाई का शेप दे देना है इस तरीके से, गोल हो गया। अब यहाँ पे जैसे हम तिरछा करके कटिंग करते हैं तो छोटा साइज़ में करते क्या है कि ये वाला ज़्यादा कपड़ा लेते हैं, और मेरा जब हेवी साइज़ वाला ब्लाउज होगा तो ये वाला कपड़ा हमको छोटा लेना है, हल्का लेना है, लेकिन लेना ज़रूर है। देखिए ऐसे करके इसमें कम लिए हैं, एक इंच लिए हैं, और यहीं अगर आप छोटा साइज़ वाला ब्लाउज कीजिएगा तो इसमें आप डेढ़ इंच दो इंच जितना ले सकते हैं अच्छा होगा। तो चलिए अब जैसे लाइन ड्रॉ किए हैं वैसे सेम कटिंग कर लेते हैं। देखिए कटिंग हो गया है मेरा। तो हमेशा हर कोई करते हैं कि सोचते हैं कि मेरा अस्सी सेंटीमीटर कपड़ा है तो हम ज़्यादा बड़ा इतना हेवी साइज़ वाला ब्लाउज़ नहीं बन बना सकते हैं, एक मीटर कपड़ा चाहिए या तो ज़्यादा कपड़ा चाहिए, ऐसा नहीं है। अस्सी सेंटीमीटर कपड़ा में भी आप कर सकते हैं। जैसा हम कटिंग करके बता रहे हैं वैसे सेम अगर तरीका आप फॉलो कीजिएगा तो आप बहुत ही आसानी से कर लीजिएगा। देखिए कटोरी भी हमारा हो गया है। अब ये वाला जो कपड़ा बचा है इससे मुझे साइड वाला पल्लर निकालना है। चलिए साइड वाला पल्लर निकालेंगे पहले। देखिए उसके लिए लंबाई मुझे लेना है ग्यारह इंच।
आधा इंच एक्स्ट्रा लेंगे। अब यहाँ से गला के लिए हम लेंगे पाँच इंच, यहाँ से हम लेंगे साढ़े तीन इंच, यहाँ से लेंगे हम साढ़े पाँच इंच, ये आर्महोल के लिए ले रहे हैं साढ़े पाँच इंच, साढ़े पाँच इंच ले लिए। अब यहाँ पे हम लेंगे यहाँ से साढ़े छः इंच, देखिए साढ़े छः इंच ले लिए। अब यहाँ पे गोलाई का शेप दे देंगे, दे दिए हैं। अब देखिए इसको जो है ऐसे मिला देना है, हो गया। अब यहाँ से यहाँ तक मुझे गोलाई का शेप देना है, देखिए दे दिए। अब जैसा हम लाइन ड्रॉ किए वैसे से हम कटिंग कर लेंगे। इसका जो जॉइंट था इसको हटा देना है, देखिए हटा दिए हैं। साइड वाला पल्लर भी निकल गया। अब जो हमारे ये वाला है इसमें हम निकालेंगे, इसको कटिंग करके ले लेते हैं। ये हमारा डबल कटोरी कटिंग था तो डबल कटोरी का नीचे वाला साइड वाला हो गया ये। अब देखिए कमर निकालेंगे। देखिए कमर के लिए मेरा जो ये कपड़ा था इसको ऐसे फोल्ड करेंगे। देखिए कमर मेरा जो पीछे साइड वाला जितना था उतना ही मुझे लेना है। ग्यारह इंच था, दो इंच एक्स्ट्रा था, तो ये मेरा एकदम परफेक्ट है थर्टीन। अब देखिए एक तरफ लेंगे चार इंच और एक तरफ मेरा होगा पाँच इंच। देखिए इसको बस तिरछा करते हुए लाइन को सीधा करके कट कर देंगे। अब इसे कटिंग कर लेना है। अब इसको, इसका जो जॉइंट था उसको हटा लेंगे। देखिए हमारा जो कमर का तीरा था वो भी कटिंग हो गया है, नीचे वाला कटोरी का साइड वाला पल्लर पीछे साइड वाला, ये हो गया कटोरी। तो देखिए 80 सेंटीमीटर कपड़ा में कैसे अच्छे से कटिंग हो गया है मेरा। अब जैसा जैसा कटिंग किए हैं सेम इसी में उसको रख रख के बस कटिंग कर देना है, नाप नहीं लेना है। जैसा कटिंग किए हैं इसको बस इसके ऊपर रख रख के और कटिंग कर देना है। तो फ्रेंड्स वीडियो से अगर कुछ भी सीख पा रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। देखिए सेम इसको भी कपड़ा, ये वाला जो कपड़ा है इसको भी हम उसी तरीके से इसको पहले फोल्ड कर लेंगे। देखिए फोल्ड कर लिए हैं। देखिए ऐसे बैठा बैठा के और इसके ऊपर कटिंग कर देना। सेम ऐसे यहाँ पे कटोरी को रख के कटिंग कर लेंगे। वैसे जैसे कटिंग किए थे अस्तर का वैसे सेम इसके ऊपर रख रख के ऐसे बस कटिंग कर देना है।
चलो।
तो फ्रेंड्स देखिए हमारा जो ब्लाउज़ की कटिंग है वो हो गया है। देखिए मेरा पीछे वाला साइड है, ये हुक का जो पट्टी होगा उसके लिए है, ये मेरा कटोरी है, देखिए ये साइड वाला पल्लर है, ये तीरा हो गया, ये नीचे वाला कटोरी का जो है वो वाला है। देखिए तो फ्रेंड्स जैसा हम बोले थे वैसे ही कटिंग रख रख के बस कटिंग कर देना है, वैसे ही कटिंग कर लिए हैं। तो वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइए और वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, bye bye.